मानिवर अद्यक्षी लोको पाइलट का विशे कई मानिय सांसदों ने उठाया मैं आपको बहुत सपस्ट तौर पे कहना चाहूंगा कि लोको पाइलट रेल परिवार के बहुत ही महत्वपून सदस्य हैं और उनके लिए जो स्टेप्स लिए गए हैं वो स्टेप्स आपके सामने रखूंगा मानिवर अद्यक्षी लोको पाइलट जब अपनी डूटी कम्प्लीट करके आते हैं तो वो रणिंग रूम में ऐसा है केवल रील बनाने वाले लोग नहीं हम अब मैंद करने वाले लोग हैं काम करने वाले लोग हैं आपके तरह रील मना के रिखाने वाले लोग नहीं हैं, सब्देला? बैटो! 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 क्या है, वोचिक भूल गेता हैं! आने देख्षीद, हाउस का अडन मेला हैं, ये क्या तरीका है? कुछ भी पीज में भूल गेता हैं! मानिय दिख जी, मानिय दिख जी यहीं दो हुजार मोन जी आप बेटे-बेटे किसी वेक्ती का रेसपोंस मत करो मान्यादिक्स जी नोको पाइललेट का कम्पिलीट जो उनका तरीका होता है वो देश में रेलएवे अड्र के तहथ बनाए गए जो rules है और वो rules मानिय अधिक्ष जी 2005 नोट करना वही 2005 2005 में बनाए गए rules के हिसाब से local pilot का सारा का सारा कारेकाल ते होता है मानिय अधिक्ष जी उसी के हिसाब से local pilot की जो average time और जो rest का time होता है वो उसके हिसाब से define होता है मैं मानिय अधिक्ष जी record पर रखना चाहूंगा 2016 में 2005 और 2016 की note करे dates 2016 में इन rules को amend करके इन rules में बदलाव लाके local pilots को और ज़्यादा सुविधा है दी गई और मानिय अधिक्ष जी पांसो अठावन सारे के सारे पांसो अठावन रणिंग रूम्स को air condition किया गया मानिय अधिक्ष जी लोको की cab लोको मोटिव की cab मानिय अधिक्ष जी लोको मोटिव की cab में बहुत vibration होता है बहुत heat होती है इसी लिए इसी लिए 7,000 से ज़्यादा लोको की cab को air condition करके उसमें ergonomic design से लाया गया है अधिक्ष जी 2014 से पहले जो आज लोको पाइलट्स के साथ सिंपथी दिखा के सिंपथी दिखा के रिल्स बनाने में व्यस्त है उन लोगों के समय में 0 था 0 एक की लोको आप मुझे बताओ 550 में से एक भी 0 था एक भी AC कैब एक भी कैब AC नहीं थी माने अधिक्ष जी यिए फिर आप किस बात का ही करते हैं किस बाते हैं किस बात का ही करते हैं माने वर देख जी माने देख जी मैं ओंगा माने वर देख जी करने एक विशे आया करने एक विशे आया कि कवच कि केरला में केरला में ऐलोकेशन विलकुल कम देख जी केरला के केरला के माने वर सांसत सुन ले केरला के माने वर सांसत सुन ले यूपिये के कारेकाल में केरला को मात्र 372 372 करोड रुपे देते थे एवरिज यूपिये के कारेकाल में माने वर देख जी आज प्रदान मंत्री श्री मोदी जी 3,011 करोड रुपे केरल को दे रहे है 3,011 करोड रुपे मानिवर अध्यक जी तमिल नाडू का करन विशय आया तमिल नाडू को UPI के कार्यकाल में मात्रा 808,879 करोड रुपेज मिलते थे आज मानिवर अध्यक जी 6,363,62 करोड रुपेज मोदी जी केरल हमारी संवेदानिक विवस्ता में फेडरल विवस्ता में जो जमीन का काम होता है लाइड एक्विजिशन का काम है वो राज्य की जिम्नेदारी होती है मैं आपके माध्यम से मानिवर सांसदों से निविदन करूँगा कि आप केरल में और तमिलादों में केरला और तमिलादों में पूरी तरह से स्योग करें